जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री लक्ष्मी नारायण जी भगवान की, जय कार्तिक मास महात्म्य की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। कार्तिक मास का पावन समय चल रहा है और इस कार्तिक मास में भगवान की भक्ति के संबंध में सभी नियमों का पालन करने से भगवान की अनंत कृपा मिलती है। आज हम आपको कार्तिक मास महात्म्य के आठवें अध्याय की परम सुंदर कथा को सुनाने जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले जो कार्तिक मास में विशेष नियमों का पालन करना आवश्यक है उसके बारे में हम आपको कम शब्दों में थोड़ी सी जानकारी दे रहे हैं। तो कार्तिक मास के इस पावन समय में सुबह सूर्य उदय होने से पहले स्नान करना सर्वोत्तम कहा जाता है। नहाने के जल में थोड़ा सा गंगा जल मिला लिया जाए तो भगवान की बहुत ज़्यादा कृपा मिलती है। और कार्तिक मास के इस पावन समय में सुबह श्री राधा कृष्ण भगवान जी का, श्री लक्ष्मी नारायण भगवान जी का और तुलसी माता का पूजन करना आवश्यक होता है। तुलसी माता के समीप सुबह और शाम को जो भक्त दीपक जलाते हैं उनके जीवन में कभी भी धन संपत्ति की कमी नहीं आती है। और कार्तिक मास के इस पावन समय में प्रतिदिन श्रीमद् भागवत महापुराण की कथा को सुनना और कार्तिक मास महात्म्य की कथाओं को सुनना बहुत ज़्यादा मंगलकारी माना जाता है। तो कार्तिक मास महात्म्य के आठवें अध्याय की कथा इस प्रकार है। देवऋषि नारद जी राजा पृथु से आगे की कथा का वर्णन करते हुए कहने लगे हैं कि हे राजन, जिस समय हम जालंधर की नगरी को गए तो उस समय जालंधर ने हमारा बड़ा आदर और सत्कार किया है। भक्ति भाव से पूजन करके वह कहने लगा कि हे महाराज, आपका आगमन कैसे हुआ और मेरे लिए क्या आज्ञा है। हमने उससे कहा कि हे दैत्यराज, मैं कैलाश पर्वत पर गया था, वहां पर पार्वती सहित अवधूत भगवान शिव और उनका वैभव देखा तो चकित हो गया कि क्या ऐसा वैभव किसी और का भी हो सकता है। ऐसा विचार कर तीनों लोकों में भ्रमण करता हुआ यहाँ पर आया हूँ। हे दैत्यराज, तुम्हारे राज्य का सुख वैभव देखकर, समृद्धि देखकर मुझे आनंद हुआ है। तुम्हारे और भगवान शिव के वैभव में कोई अंतर नहीं है, किंतु तुम्हारा ये जो वैभव है, जो तुम्हारा ये राज्य है, वो स्त्री से रहित है। भस्म लेपन करने वाले राग रहित कामदेव के शत्रु भगवान शिव के पास पार्वती जैसा सुंदर स्त्री रत्न है। यही उनकी सबसे बड़ी विशेषता है। वैसे तुम्हारे पास अनेकों सुंदरियां हैं, परंतु उनमें से कांतिमान पार्वती की तुलना कोई भी नहीं कर सकती है। आज देवऋषि नारद जी ने भगवान की प्रेरणा से जालंधर दैत्य से ये सब वचन कहे हैं। भगवान का एकमात्र लक्ष्य है कि अब जालंधर दैत्य का अंत करना है। देवऋषि नारद जी ने जालंधर दैत्य से भगवान की प्रेरणा से ही ये सब वचन कहे हैं। देवऋषि नारद जी राजा पृथु से आगे की कथा का वर्णन करते हुए कहने लगे हैं कि हे राजन, हम तो इतना कहकर वहां से चले आए, परंतु जालंधर दैत्य ने पार्वती जी की इतनी सुंदरता सुनकर काम जवर से पीड़ित होकर राहु को बुलाकर भगवान शिव के पास भेज दिया है। जालंधर दैत्य के मन में आज एक ही भाव है कि किसी भी तरह से पार्वती को हमारे पास आना ही चाहिए। राहु ने जालंधर की आज्ञा का पालन करते हुए आज कैलाश पर्वत की ओर प्रस्थान किया है। द्वारपाल नंदी ने बारंबार रोका है, लेकिन नंदी के द्वारा बारंबार रोके जाने पर भी वह नहीं रुका। उसके पश्चात भगवान शिव के सामने उपस्थित किए जाने पर उनसे कहने लगा है कि हे शिव, तीनों लोकों के नाथ और सब रत्नों के स्वामी, जालंधर दैत्य की आज्ञा सुनो। उन्होंने कहा है कि शमशान वासी तथा नर मुंडों की माला धारण करने वाले जटाजूट धारी तुम्हारे जैसे अवधूत के पास पार्वती जैसी परम सुंदरी स्त्री शोभा नहीं देती। मैं तीनों लोकों का नाथ, सब रत्नों का स्वामी हूँ, क्योंकि पार्वती भी स्त्री रत्न है, इस कारण वह मेरे साथ ही शोभा दे सकती है। तेरे जैसे भस्म धारण करने वाले योगी के पास नहीं रह सकती। देवऋषि नारद जी आगे की कथा का वर्णन करते हुए कहने लगे हैं कि हे राजन, अभी राहु अपनी ये बात पूरी कर ही रहा था कि उसी समय क्रोध के आवेश में भगवान शिव के भ्रू मध्य से वज्र के समान शब्द करता हुआ एक महाभयंकर पुरुष प्रकट हो गया। सिंह के समान उसका मुख था, उसकी जीभ लपलपा रही थी, नेत्रों से अग्नि निकल रही थी। उधर्व केश तथा सूखे शरीर वाला वह पुरुष दूसरे सिंह के समान जान पड़ता था। विशाल शरीर तथा भुजाओं वाला, ताड़ वृक्ष के समान जांघ वाला तथा भयंकर वह पुरुष प्रकट होते ही बड़े वेग से शीघ्रता के साथ राहु पर टूट पड़ा है। तब खाने के लिए उसे आता हुआ देखकर भयभीत वह राहु बड़े वेग से भागने लगा, किंतु सभा के बाहर ही उस पुरुष ने उसे पकड़ लिया। राहुल आज भगवान शिव से कहने लगा है कि हे देवों के देव महादेव, हे देव देव, मुझ शरणागत की रक्षा कीजिए। आप देवताओं तथा असुरों से सदा वंदनीय, महान ऐश्वर्य तथा प्रभुता से संपन्न हैं। हे महादेव, आपका यह महाभयंकर सेवक पुरुष मुझ ब्राह्मण को खाने के लिए आया हुआ है। हे देवेश, आप मेरी रक्षा कीजिए, मैं आपको बारंबार नमस्कार करता हूँ। आज महादेव भगवान कहने लगे हैं कि हे गण सतम, शरण में आए हुए राहु नामक ब्राह्मण दूत को छोड़ दो, क्योंकि ऐसे लोग शरण के योग्य और रक्षा के पात्र होते हैं, दंड के योग्य नहीं होते। करुणामय हृदय वाले गिरिजापति के ऐसा कहने पर उस गण ने ब्राह्मण यह शब्द सुनते ही राहु को सहसा ही छोड़ दिया। तब राहु को आकाश में छोड़कर वह पुरुष महादेव जी भगवान के पास आकर दीनवाणी में कहने लगा है कि हे देवों के देव महादेव, हे करुणाकर, हे शंकर, हे शरणागत वत्सल, आपने मेरे भक्ष्य को छुड़ा दिया है। हे स्वामिन, इस समय मुझे भूख कष्ट दे रही है, मैं दुर्बल हुआ हूँ। हे देवेश, हे प्रभु, मैं किसका भोजन करूँ उसे आप मुझे बता दीजिए। भगवान शिव कहने लगे हैं कि अगर तुम भूख से व्याकुल हो रहे हो तो तुम शीघ्र ही अपने हाथों और पैरों के मांस का भक्षण करो। इस प्रकार भगवान शिव के द्वारा आदेश देने पर वह पुरुष अपने हाथों तथा पैरों का मांस खाने लगा है। जब केवल सिर मात्र शेष रह गया, तब ऐसी अवस्था में देखकर उसको भगवान शिव ने प्रसन्नचित्त होकर आशीर्वाद दिया है। भगवान कहने लगे हैं कि हे महागण, मेरी आज्ञा का पालन करने वाले तुम निश्चय ही धन्य हो। हे सत्तम, मैं तुम्हारे इस कर्म से अत्यंत ही प्रसन्न हूँ। आज से तुम्हारा नाम कीर्तिमुख होगा। तुम महावीर और सभी दुष्टों के लिए भयंकर होकर मेरे द्वारपाल बनो। तुम मेरे अत्यंत प्रिय हो और मेरे भक्तजन मेरी पूजा के समय तुम्हारी भी पूजा अवश्य करेंगे। जो लोग तुम्हारी पूजा नहीं करेंगे वे मुझे प्रिय नहीं होंगे। देवर्षि नारद जी राजा पृथु से आगे की कथा का वर्णन करते हुए कहने लगे हैं कि हे राजन, भगवान शिव की पूजा में उस गण की पूजा विशेष रूप से करनी चाहिए जो पहले उसकी पूजा नहीं करते हैं, उनकी पूजा भगवान स्वीकार नहीं करते हैं। हे राजन, उधर दूसरी ओर राहु दैत्य आकाश में जाकर बर्बर देश में गिरा। राहु की ऐसी दशा सुनकर जालंधर दैत्य को बड़ा क्रोध आया है और वह दैत्यों की एक करोड़ सेना लेकर अपनी पुरी से बाहर निकला है। बाहर निकलते ही सामने एक आंख वाले शुक्राचार्य राहु से मिले हैं। इनके अतिरिक्त और भी अनेक अपशकुन हुए हैं, परंतु वह नहीं रुका। तब दैत्य सेना सारे आकाश में छा गई। जब देवताओं ने जालंधर की कैलाश पर चढ़ाई देखी तो सब देवताओं ने भगवान शिव शंकर जी को ये समाचार दिया है। भगवान शिव जी उसी समय श्री विष्णु भगवान जी का स्मरण करने लगे। स्मरण करते ही श्री हरि विष्णु भगवान जी वहां पर उपस्थित हुए हैं। तब भगवान शिव ने कहा है कि हे प्रभु, आपने देवताओं की पीड़ा देने वाले इस दैत्य को क्यों नहीं मारा? इतना ही नहीं, आप वहां जाकर उसके घर में विराजमान क्यों हो गए? उस समय श्री हरि विष्णु भगवान जी कहने लगे हैं कि यह दैत्य आपके अंश से उत्पन्न हुआ है और लक्ष्मी जी का भाई है, इस कारण हमने इसको नहीं मारा है, यह आपके ही हाथ से मारा जाएगा।
तब भगवान शिव कहने लगे हैं कि वह तेजस्वी दैत्य हमसे ऐसे ही नहीं मारा जाएगा, आप सबको इसको मारने के लिए अपना अपना तेज हमें देना पड़ेगा। तब श्री हरि विष्णु भगवान जी ने सब देवताओं के सहित अपना अपना तेज भगवान शिव को दिया है। इसके बाद भगवान शिव ने उस तेज को इकट्ठा करके ज्वाला माली सुदर्शन चक्र बनाया है और वज्र बनाकर जालंधर से युद्ध करने लगे हैं। भगवान शिव के सब भूतगणों की सेना में समस्त देवगण भी आकर सम्मिलित हो गए। उधर कैलाश के निकट जालंधर अपनी सेना लेकर आ पहुंचा है। इधर कीर्तिमुख, नंदी आदि सब गण और देवसेना भी मैदान में आ डटी है। तब जालंधर और देवताओं का ऐसा भयंकर संग्राम होने लगा कि सब और हाहाकार मचने लगा है। दैत्यों को भगवान शिव के गण बुरी तरह से मारने लगे हैं। गणों की इस मार से घबराकर दैत्य सेना भागने लगी है। दैत्य सेना को इस प्रकार भागते देखकर जालंधर के सेनापति शुंभ और निशुंभ तथा कालनेमी आगे आए हैं। इनको देखकर दैत्यों ने अनेक प्रहार किए हैं, जिससे देव सेना मार खाकर भागने लगी। उसी समय गणपति जी महाराज और शुंभ का महाघोर युद्ध हुआ है। इस बार अपनी सेना को भागती देखकर जालंधर स्वयं रण क्षेत्र में आया है। देवसेना की ओर से वीरभद्र अनेक प्रकार के प्रहार करके जालंधर को पीड़ित करता रहा। तब जालंधर ने क्रोध में आकर अपना परिध उस पर दे मारा है और उसके रथ की पताका काट दी। साथ ही जालंधर ने बाण वर्षा करके देव सेना में भगदड़ मचा दी है। अपनी सेना की ऐसी दशा देख स्वयं आज भगवान शिव शंकर जी महाराज बैल पर आरूढ़ होकर युद्ध के लिए आए हैं और आते ही दैत्य सेना पर बाणों के तीव्र प्रहार करने लगे हैं। इन प्रहारों से दैत्य सेना इस प्रकार भागने लगी जैसे कार्तिक मास के व्रत करने से सब पाप नष्ट हो जाते हैं, भाग जाते हैं। उसी समय भगवान शिवजी ने अपने बाणों के प्रहार से खड़ग रोमा का सिर काटकर पृथ्वी पर गिरा दिया है। तब जालंधर ने महाघोर ललकार की तो भगवान शिवजी ने उसके रथ के घोड़ों और सारथी को भी मार गिराया है। तब जालंधर पैदल ही अपना खड़ग लेकर भगवान शिवजी की ओर दौड़ने लगा है। भगवान शिवजी ने तत्क्षण एक मुक्का उसकी छाती में मारा है, जिससे वह कुछ विहल सा हुआ है। इस प्रकार जब दैत्य ने देखा कि भगवान शिव तो अजय हैं और उन्हें किसी तरह से हराया नहीं जा सकता, तो उसने गंधर्व माया रची। गंधर्व और अप्सराएं नाचने और गाने लगी हैं। भगवान शिवजी इस माया में फंसकर नाचने और गाने लगे हैं। जालंधर दैत्य भगवान शिव को माया में फंसाकर महादेव जी का रूप धारण करके पार्वती जी के पास गया है और पार्वती जी का सुंदर रूप देखकर काम के वश में हो गया है। पार्वती जी ने सोचा कि महादेव भगवान आए हैं, लेकिन उसी समय पार्वती जी को ज्ञान हुआ है कि यह तो जालंधर की माया है। और उधर जालंधर के चले जाने के बाद पार्वती जी ने भगवान विष्णु का स्मरण किया है। तब श्री हरि विष्णु भगवान जी ने वहां उपस्थित होकर पार्वती जी को आश्वासन दिया है। श्री हरि विष्णु भगवान जी ने सोचा है कि जालंधर ने स्वयं अपनी मृत्यु का रास्ता बता दिया है। यह दुष्ट वृंदा के पातिव्रत धर्म के कारण ही मृत्यु को प्राप्त नहीं होता है। अतः देवताओं के कार्य तथा भक्तों की रक्षा करने के लिए अब स्वयं हमें ही वृंदा के धर्म को भंग करने का घोर कर्म करना पड़ेगा, क्योंकि और किसी भी तरह से जालंधर का वध नहीं हो सकता है। ऐसा करने पर ही इस दुष्ट की मृत्यु हो पाएगी। इतने ही समय में भगवान शिवजी भी राक्षसी माया से मुक्त होकर जालंधर को आया देख उसके साथ युद्ध करने में लगे हैं। आज भगवान शिव और जालंधर का पुनः युद्ध होने लगा है। चारों ओर हाहाकार मचा हुआ है। देव सेना और दैत्यों की सेना में भयंकर युद्ध छिड़ा हुआ है। तो यहीं पर कार्तिक मास महात्म्य के आज की इस कथा का विश्राम होता है। इससे आगे की कथा आप अगले नौवें अध्याय में सुन पाएंगे। तो कार्तिक मास के इस पावन समय में भगवान की भक्ति अधिक से अधिक करनी चाहिए। मनुष्य जीवन भगवान की कृपा से मिला हुआ है। चौरासी लाख योनियों में सर्वश्रेष्ठ इस मनुष्य शरीर को प्राप्त करके जो मनुष्य भगवान के चरणों में मन को लगाते हैं, कार्तिक मास के सब नियमों का पालन करते हैं, भगवान उनके सभी दुखों, उनकी चिंताओं का नाश कर देते हैं। जब भगवान सब पर कृपा करते हैं तो उसके बाद तो मनुष्य का जीवन सुख संपत्ति आनंद से भर जाता है। तो भगवान की भक्ति कीजिए और अपने मनुष्य जीवन को सफल बना लीजिए। आज की इस परम सुंदर कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री गौरी शंकर जी की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय कार्तिक मास महात्म्य की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।